नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता उन्नति की वाणी में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है प्रेमचंद्र जी की परीक्षा। परीक्षा कहानी का सारांश, शीर्षक की सार्थकता तथा इससे संबंधित जो भी प्रश्न उत्तर हैं, जो शॉर्टकट्स हैं, प्रश्न उत्तर तो आपको कहानी पढ़कर ही समझ आ जाएंगे, फिर भी इसके जो छोटा सा जो प्रश्न उत्तर है वो मैं कहानी के अंत में आपको बताऊंगी। तो पहले पूरी कहानी सुन लीजिए, उसके बाद शीर्षक की सार्थकता और किन गुणों के रहते हुए किस लिए ये परीक्षा ली जाती है और किन गुणों के रहते हुए पंडित जानकीनाथ को चुना जाता है, ये सब आपको कहानी के अंत में पता च, आ, मैंने बताया है। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी परीक्षा। जब रियासत देवगढ़ के दीवान सरदार सुजान सिंह बूढ़े हुए तो परमात्मा की याद आई। जाकर महाराज से विनय किया कि दीनबंधु दास ने श्रीमान की सेवा चालीस साल तक की है, अब मेरी अवस्था भी ढल गई है और राजकाज संभालने की शक्ति भी नहीं रही। कहीं भूल चूक हो जाए तो बुढ़ापे में दाग लगे, सारी जिंदगी की नेकनामी भी मिट्टी में मिल जाए। राजा साहब अपने अनुभवशील नीति कुशल दीवान का बड़ा आदर करते थे, बहुत समझाया, लेकिन जब दीवान साहब ने ना माना तो हार कर उनकी प्रार्थना स्वीकार कर ली, पर शर्त यह लगा दी कि रियासत के लिए नया दीवान आप ही को खोजना पड़ेगा। दूसरे दिन देश के प्रसिद्ध पत्रों में यह विज्ञापन निकला कि देवगढ़ के लिए सुयोग्य दीवान की जरूरत है। जो सज्जन अपने को इस पद के योग्य समझे वे वर्तमान सरकार सुजान सिंह की सेवा में उपस्थित हों। यह जरूरी नहीं कि वे ग्रेजुएट हो, मगर हष्ट-पुष्ट होना आवश्यक है। मंदाग्नि के मरीज को यहाँ तक कष्ट उठाने की कोई जरूरत नहीं। एक महीने तक उम्मीदवारों के रहन सहन, आचार विचार की देखभाल की जाएगी। विद्या का कम परंतु कर्तव्य का अधिक विचार किया जाएगा। जो महाशय इस परीक्षा में पूरे उतरेंगे वे इस उच्च पद पर सुशोभित होंगे। इस विज्ञापन ने सारे मुल्क में तहलका मचा दिया। ऐसा ऊंचा पद और किसी प्रकार की कैद नहीं, केवल नसीब का ही तो खेल है। सैकड़ों आदमी अपना अपना भाग्य परखने के लिए चल खड़े हुए। देवगढ़ में नए नए और रंग बिरंगे मनुष्य दिखाई देने लगे। प्रत्येक रेलगाड़ी से उम्मीदवारों का एक मेला सा उतरता। कोई पंजाब से चला आता था तो कोई मद्रास से, कोई नए फैशन का प्रेमी, कोई पुरानी सादगी पर मिटा हुआ। पंडितों और मौलवियों को भी अपने अपने भाग्य की परीक्षा करने का अवसर मिला। बेचारे सनद के नाम रोया करते थे, यहाँ उसकी कोई जरूरत नहीं थी। रंगीन एमामे, चोगे और नाना प्रकार के अंगरखे और कंटोप देवगढ़ में अपनी सजधज दिखाने लगे। लेकिन सबसे विशेष संख्या ग्रेजुएटों की थी, क्योंकि सनद की कैद ना होने पर भी सनद से पर्दा तो ढका रहता है।
सरदार सुजान सिंह ने इन महानुभावों को के आदर सत्कार का बड़ा ही अच्छा प्रबंध कर दिया। लोग अपने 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 कमरों में बैठे हुए रोजेदार मुसलमानों की तरह महीने के दिन गिना करते। हर एक मनुष्य अपने जीवन को अपनी बुद्धि के अनुसार अच्छे रूप में दिखाने की कोशिश करता था। मिस्टर आ नौ बजे दिन तक सोया करते थे। आजकल वे बागीचे में टहलते हुए उषा का दर्शन करते हैं। मिस्टर बा को हुक्का पीने की लत थी। आजकल बहुत रात गए किवाड़ बंद करके अंधेरे में सिगार पीते थे। मिस्टर दा, सा और जा से उनके घरों पर नौकरों की नाक में दम था, लेकिन ये सज्जन आजकल आप और जनाब के बगैर नौकरों से बातचीत नहीं करते। महाशय का नास्तिक थे, हक्सले के उपासक, मगर आजकल उनकी धर्मनिष्ठा देखकर मंदिर के पुजारी को पदच्युत होने जाने की शंका लगी रहती। मिस्टर ला को तो किताबों से घृणा थी, परंतु आजकल वे बड़े बड़े ग्रंथ देखने पढ़ने में डूबे रहते थे। जिससे बात कीजिए वह नम्रता और सदाचार का देवता बना मालूम देता था। शर्मा जी घड़ी रात से ही वेद मंत्र पढ़ने में लगते। मौलवी साहब को नमाज और तलावत के सिवा और कोई काम ना था। लोग समझते कि एक महीने का ही तो झंझट है, किसी तरह काट ले, कहीं कार्य सिद्ध हो गया तो कौन पूछता है। लेकिन मनुष्य का वह बूढ़ा जौहरी आड़ में बैठा हुआ देख रहा था कि इन बगलों में हंस कहाँ छिपा हुआ है। एक दिन नए फैशन वालों को सूझी कि आपस में हॉकी का खेल हो जाए। यह प्रस्ताव हॉकी के मजे हुए खिलाड़ियों ने पेश किया। यह भी तो आखिर एक विद्या है, इसे क्यों छिपा रखें, संभव है कुछ हाथों की सफाई ही काम कर जाए। चलिए तय हो गया, फील्ड बन गई, खेल शुरू हो गया और गेंद किसी दफ्तर के अप्रेंटिस की तरह ठोकरे खाने लगा। रियासत देवगढ़ में यह खेल बिल्कुल निराली बात थी। पढ़े लिखे भले मानुस लोग शतरंज और ताश जैसे गंभीर खेल खेलते थे। दौड़ कूद और खेल बच्चों के खेल समझे जाते हैं। खेल बड़े उत्साह से जारी था। धावे के लोग जब गेंद को ले जाकर वो तेजी से उठते तो ऐसा जान पड़ता कि कोई लहर बढ़ती चली आती है, लेकिन दूसरी ओर के खिलाड़ी इस बढ़ती हुई लहर को इस तरह रोक लेते कि मानो लोहे की दीवार हो। संध्या तक यही धूमधाम रही। लोग पसीने से तर हो गए, खून की गर्मी आंख और चेहरे से झलक रही थी। हाफते हाफते बेदम हो गए, लेकिन हार जीत का निर्णय ना हो सका। अंधेरा हो गया था। इस मैदान से जरा हटकर दूर एक नाला था, उस पर कोई पुल ना था। पथिकों को नाले से में से चलकर आना पड़ता था। खेल अभी बंद ही हुआ था और खिलाड़ी लोग बैठे दम ले रहे थे कि एक किसान अनाज से भरी हुई गाड़ी लिए हुए नाले में आया, लेकिन कुछ तो नाले में कीचड़ था और कुछ उसकी चढ़ाई इतनी ऊंची थी कि गाड़ी ऊपर न चढ़ सकती थी। वह कभी बैलों को ललकारता, कभी पहियों को हाथ से ढकेलता, लेकिन बोझ अधिक था और बैल कमजोर। गाड़ी ऊपर को न चढ़ती और चढ़ती भी तो कुछ दूर चढ़कर फिर खिसक कर नीचे पहुंच जाती। किसान बार बार जोर लगाता और बार बार झुंझलाकर बैलों को मारता, लेकिन गाड़ी उभरने का नाम न लेती। बेचारा इधर उधर इधर उधर निराश होकर ताकता, मगर वहां कोई सहायक नजर न आता। गाड़ी को अकेले छोड़कर कहीं जा भी तो नहीं सकता। बड़ी आपत्ति में फंसा हुआ था। इसी बीच में खिलाड़ी हाथों में डंडे लिए घूमते घामते उधर से निकले।
किसान ने उनकी तरफ सहमी हुई आंखों से देखा, परंतु किसी से मदद मांगने का साहस न हुआ। खिलाड़ियों ने भी उसको देखा, मगर बंद आंखों से, जिनमें सहानुभूति ना थी, उनमें स्वार्थ था, मद था, मगर उदारता और वात्सल्य का नाम भी ना था। लेकिन उसी समूह में एक ऐसा मनुष्य था जिसके हृदय में दया भी थी और साहस भी। आज हॉकी खेलते हुए उसके पैरों में चोट लग गई थी। लंगड़ाता हुआ धीरे धीरे चला आता था। अकस्मात उसकी निगाह गाड़ी पर पड़ी, ठिठक गया। उसे किसान की सूरत देखते ही सब बातें ज्ञात हो गई। डंडा एक किनारे रख दिया, कोट उतार डाला और किसान के पास जाकर बोला, मैं तुम्हारी गाड़ी निकाल दूं? किसान ने देखा एक गठे हुए बदन का लंबा आदमी सामने खड़ा है। झुककर बोला, हुजूर मैं आपसे कैसे कहूँ? युवक ने कहा, मालूम होता है तुम यहाँ बड़ी देर से फंसे हो। अच्छा तुम गाड़ी पर जाकर बैलों को साधो, मैं पहिए को ढकेल ढकेलता हूँ, अभी गाड़ी ऊपर चढ़ जाती है। किसान गाड़ी पर जा बैठा। युवक ने पहिए को जोर लगाकर उकसाया। कीचड़ बहुत ज्यादा था, वह घुटने तक जमीन में गड़ गया, लेकिन हिम्मत न हारी। उसने फिर जोर किया। उधर किसान ने बैलों को ललकारा, बैलों को भी सहारा मिला, हिम्मत बंधी। उन्होंने कंधे झुकाकर एक बार जोर किया तो गाड़ी नाले के ऊपर थी। किसान युवक के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। बोला, महाराज आपने आज मुझे उबार लिया, नहीं तो सारी रात मुझे यहाँ बैठना पड़ता। युवक ने हंसकर कहा, अब मुझे कुछ इनाम देते हो? किसान ने गंभीर भाव से कहा, नारायण चाहेंगे तो दीवानी आपको ही मिलेगी। युवक ने किसान की तरफ गौर से देखा। उसके मन में संदेह हुआ, क्या यह सुजान सिंह तो नहीं है? आवाज मिलती है, चेहरा मोहरा भी वही। किसान ने भी उसकी तीव्र दृष्टि से देखा, शायद उसके दिल के संदेह को भाप गया। मुस्कुराकर बोला, गहरे पानी में बैठने से ही तो मोती मिलता है। निदान महीना पूरा हुआ, चुनाव का दिन आ पहुंचा। उम्मीदवार लोग प्रातःकाल ही अपनी किस्मतों का फैसला सुनने के लिए उत्सुक थे। दिन काटना पहाड़ हो गया। प्रत्येक के चेहरे पर आशा और निराशा के रंग आते थे। नहीं मालूम आज किसके नसीब जागेंगे, जागेंगे, ना जाने किस पर लक्ष्मी की कृपा दृष्टि होगी। संध्या समय राजा साहब का दरबार सजाया गया। शहर के रईस और धनाढ्य लोग, राज्य के कर्मचारी और दरबारी तथा दीवानी के उम्मीदवारों का समूह सब रंग बिरंगी सज धज बनाए दरबार में आ विराजे। उम्मीदवारों के कलेजे धड़क रहे थे। जब सरदार सुजान सिंह ने खड़े होकर कहा, मेरी दीवानी के उम्मीदवार महाशय, मैंने आप लोगों को जो कष्ट दिया है उसके लिए मुझे क्षमा कीजिए। इस पद के लिए ऐसे पुरुष की आवश्यकता थी जिसके हृदय में दया हो और साथ साथ आत्मबल। हृदय वह जो उदार हो, आत्मबल वह जो आपत्ति का वीरता के साथ सामना के करे। और इस रियासत के सौभाग्य से हमें ऐसा पुरुष मिल गया। ऐसे गुण वाले संसार में कम हैं और जो हैं वे कीर्ति और मान के शिखर पर बैठे हुए हैं, उन तक हमारी पहुंच नहीं है। मैं रियासत के पंडित जानकी नाथ सा दीवान पाने पर बधाई देता हूँ।
रियासत के कर्मचारियों और रईसों ने जानकीनाथ की तरफ देखा। उम्मीदवार दल की आंखें उधर उठी, मगर उन आंखों में सत्कार न था, थी इन आंखों में ईर्ष्या। सरदार साहब ने फिर फरमाया, आप लोगों को यह स्वीकार करने में तो कोई आपत्ति ना होगी कि जो पुरुष स्वयं जख्मी होकर भी एक गरीब किसान की भरी हुई गाड़ी को दलदल से निकालकर नाले के ऊपर चढ़ा दे, उसके हृदय में साहस, आत्मबल और उदारता का वास है। ऐसा आदमी गरीबों को कभी नहीं सताएगा। उसका संकल्प दृढ़ है और जो है उसके चित्त को स्थिर रखेगा। वह चाहे धोखा खा जाए, परंतु दया और धर्म से कभी ना हटेगा। रियासत देवगढ़ के महाराज ने नया दीवान चुनने की जिम्मेदारी उन्होंने सरदार सुजान सिंह को ही दी थी। और सरदार सुजान सिंह चूँकि वह एक बहुत ही नीति कुशल व्यक्ति थे और वह एक ऐसे व्यक्ति को रियासत का दीवान बनाना चाहते थे जिसके हृदय में दया हो और उदारता हो और साथ ही साथ उसमें आत्मबल भी हो और जो मुसीबत का सामना बहादुरी से करे, वह गरीबों को कभी ना सताए, वह चाहे धोखा भी खा जाए परंतु दया और धर्म के मार्ग से कभी ना हटे। और पंडित जानकीनाथ में सरदार सुजान सिंह ने यही गुण देखा। वह सुजान सिंह की परीक्षा में कसौटी पर खरे उतरे, इसलिए क्योंकि जब वो हॉकी का मैच खेलते हैं तो उन उनके पैर में चोट लग जाती है, किंतु वह स्वयं कष्ट में होते हुए भी किसी गरीब की सहायता कर, करने में हिचके नहीं। इसलिए सुजान सिंह ने जब पंडित जानकीनाथ को ही दीवानी के पद के योग्य समझा था। तो इस कहानी से हमें यह संदेश मिलता है कि मनुष्य के सद्गुणों का महत्व उसकी बाहरी प्रमाण पत्रों से भी ज़्यादा महत्व रखता है। मनुष्य के हृदय में उदारता और दया रहनी चाहिए, जो समाज की सेवा कर सके। उसमें आत्मबल भी होना चाहिए, जो हर विपत्ति या मुसीबत में उसका सामना वीरता से कर सके, तभी वह समाज में अपना एक ऊंचा स्थान बनाए सकता है और वह पाने उस स्थान को पाने के योग्य भी हो सकता है। प्रस्तुत कहानी का शीर्षक भी बहुत ही सार्थक है। प्रस्तुत कहानी रियासत देवगढ़ के बारे में है, जहाँ के जो सरदार हैं वो बहुत ही नीति कुशल हैं। उनका नाम है सरदार सुजान सिंह, जो अब की बूढ़े हो चुके हैं और वे चाहते हैं कि वे राज राजकाज अब नहीं संभाल पा रहे हैं तथा कहीं बुढ़ापे में अगर उनसे कोई गलती हो गई और जिससे कि उनके सारे मतलब जो अब तक का जो उन्होंने काम किया है उसमें दाग ना लग जाए, इसलिए वो महाराज से प्रार्थना करते हैं कि अब उन्हें दीवान पद की जिम्मेदारी से मुक्त कर दिया जाए। किंतु नए दीवान को चुनने की जिम्मेदारी भी महाराज सरदार सुजान सिंह पर छोड़ देते हैं।
और सरदार सुजान सिंह दीवान बनने के लिए जो शर्तें रखते हैं उसमें है कि विद्या, जो नया दीवान हो उसमें विद्या भले ही कम हो पर दया, प्रेम, ममता, परोपकार, आत्मबल जैसे मानवीय गुण ज़्यादा हों और वे इसी को ही अधिक महत्व देंगे। और वे उम्मीदवारों की परीक्षा लेने के लिए एक माह का आ, समय लेते हैं। इस एक माह के बीच वो सभी उम्मीदवारों को बारीकी से देखते हैं। अंत में उनकी एक परीक्षा भी लेते हैं, जिस परीक्षा में पंडित जानकी नाथ सफल हो जाते हैं और उसके बाद उनके सद्गुणों से सद्गुणों की जो परीक्षा होती है उनके सद्गुणों से उत्तीर्ण करके वो उन्हें रियासत का नया दीवान बना देते हैं। इसी वजह से इसका शीर्षक का नाम परीक्षा रखा गया है, क्योंकि इस कहानी में मनुष्य के सद्गुणों की परीक्षा होती है। इसलिए परीक्षा कहानी शीर्षक पे बिल्कुल सही है।